Hi everyone, good morning. आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही शानदार चीज़ Achari Onions Paratha. बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटा स्पाइसी लगता है। तो पहले कुछ तैयारियाँ करनी पड़ेगी Achari Onions Paratha बनाने की। मेरा मानना यह है कि यदि आप लाइफ में खाने से बोर हो जाएंगे ना तो लाइफ में कुछ नहीं बचेगा। काफ़ी मज़ेदार लगता है खाना बनाने से पहले खाना बनाने की तैयारी करना। सारी चीज़ें ऐसी होती ना, उनकी खुशबू, उनका रंग बहुत मज़ेदार लगता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है। ऐसा लगता है बड़े प्यार से इनको कट करो, बनाओ, बहुत अच्छे से साज संभाल के रखो। I don't know, ये दुनिया का अलग ही सुकून है जो मुझे मिलता है ये सब करने में। कई बार तो मैं घंटों खड़े रहती हूँ, मुझे पता ही नहीं चलता है। जब मैं सारा काम करके बैठती हूँ
तो पैर बहुत बुरी तरह से दुखने लगते हैं।
तब एहसास होता है कि मैं काफ़ी देर तक खड़ी होके ये काम कर रही थी। बाद में मुझे रियलाइज़ होता है, लेकिन उसका भी एक अलग ही सुकून है, बहुत ही मज़ा आता है। काम के दौरान मैं अपने में ही मस्त होती हूँ, मुझे पता ही नहीं चलता घंटों कब गुजर जाते हैं। लेकिन जब कोई चीज़ बहुत अच्छी बनती है, बहुत ही टेस्टी, तो मैं सारे गम भूल जाती हूँ। बहुत ही मज़ा आता है, बहुत ही सुकून मिलता है मुझे। मैंने धनिए की कटिंग, लहसुन की कटिंग और मिर्ची की कटिंग कर ली है पहले। अभी प्याज की कटिंग कर रही हूँ। प्याज की कटिंग लंबे लंबे पतले पतले काटेंगे प्याज को और सारे लेयर्स निकाल लेंगे तो अच्छा है। वैसे बाद में भी आप निकाल सकते हैं, जैसा आपको आसान लगे उस तरीके से कर लीजिए। अभी एक बाउल में मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ अनियंस। तीन बड़े अनियंस लिए थे। यदि आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो ज़्यादा ले लीजिए, लेकिन तरीका यही होगा बनाने का सब कुछ। और थ्री ग्रीन चिलीज़ ली थी और उसकी थिन स्लाइसिंग कर ली है, मैं इसमें डाल रही हूँ। और मैंने आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली थी और उसकी भी मैंने थिन स्लाइसिंग कर ली है और इसको मैं बाउल में ऐड कर दी। और मैंने धनिए के पत्ते वन फोर्थ कप इसमें मैंने डाले हैं। और मैं इसमें डाल रही हूँ half tablespoon red chilli flakes. यदि ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा डाल सकते हैं, ज़्यादा तीखा बनाने के लिए, उसमें रेडिश कलर लाने के लिए। और इसमें मैं डाल रही हूँ आम के अचार का मसाला।
जितना खट्टा चटपटा पसंद है उतना डालिए।
तो मसाला थोड़ा ज़्यादा डालिए, तेल थोड़ा कम डालिए। वैसे ही तेल में डूबा हुआ है, लेकिन थोड़ा तेल कम डालिएगा, नहीं तो ड्रिप होगा। और सॉल्ट टू टेस्ट। बस इतनी ही सी चीज़, इसका स्वाद ज़बरदस्त आएगा। आपको स्पाइसी बनाना है ना तो ज़्यादा अचार का मसाला डाल लीजिए और ज़्यादा हरी मिर्च और लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, ज़्यादा तीखा लगेगा। वैसे यदि आपके अचार का मसाला तीखा है तो ज़्यादा मिर्च मत डालिएगा, बैलेंस हो जाएगा। इसकी मिक्सिंग मैंने अच्छे से कर ली है।
थोड़ा कलर ना इसका डिम है तो मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ टेबल स्पून के करीब रेड चिली पाउडर, जो कि कम तीखी वाली है। और यदि आपको इससे ज़्यादा चाहिए तो आप वन टेबल स्पून के करीब डाल लीजिए। ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा तीखा मत हो, वैसे ये कम तीखी वाली है तो चलेगा। मिक्सिंग बहुत अच्छे से कर लेंगे, लगा तो हाथ से भी थोड़ा अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए तो बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। हल्का सा थोड़ा दबाते हुए इसको मिक्स कर लेंगे तो बहुत कम पानी छोड़ेगा, ज़्यादा पानी नहीं छोड़ेगा। वैसे भी हमने क्या किया है, अचार का जो मसाला डाला है वो तेल वाला है, तो ये ज़्यादा पानी छोड़ेगा ही नहीं। तेल डालने के बाद ये पानी ज़्यादा नहीं छोड़ेगा, स्टफिंग भी बहुत अच्छे से हो जाएगी। लीजिए हमारी Achari Onions Paratha की स्टफिंग तैयार हो गई है। अब हम गूँथेंगे आटा।
ये थ्री कप्स आटा है।
गेहूं के आटे से यदि बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा बनेगा, नरम बनेगा, सॉफ्ट बनेगा और ईज़िली डाइजेस्ट हो जाएगा। इवन आप इस पराठे को टिफ़िन में भी ले जाएंगे तो काफ़ी टाइम तक ये सॉफ्ट रहेगा। अब जो आटा है उसे नॉर्मली ही गूँथना है, जैसे हम रेगुलर आटा बनाते हैं वैसे ही थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के रेगुलर डो बनाना है। आपने सोचा है कि हम हर चीज़ के लिए गेहूं का आटा ही क्यों स्विच करते हैं? गेहूं के आटे में खासियत यही है कि वो ईज़िली डाइजेस्ट हो जाता है। उसके फाइबर्स, प्रोटीन हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं। यदि आप ज्वार, बाजरा, मक्के और चावल की रोटी नहीं खाते फ्रिक्वेंटली और सिर्फ गेहूं की रोटी खाते हैं तो भी आप हेल्दी रहेंगे। आप जब भी गेहूं पिसवाने जाते हैं तो आप बारीक ही पिसवाइए उसको, ऐसे कि उसको छानने की ज़रूरत ना पड़े, उसका चोकर ना निकले। इसी में ही तो प्रोटीन होता है। असली चीज़ फेंक देंगे तो फिर गेहूं की रोटी को खाने का क्या फ़ायदा। लीजिए, मैंने बातों बातों में आटा भी गूँथ लिया है। आटा यदि एक बार आप अच्छे से गूँथ लेते हैं तो इसको रेस्ट पे रखना है। कम से कम आधे घंटे के लिए रेस्ट पे रख दीजिए, ढक दीजिए। अब आधे घंटे के बाद मैं इसको गूँथ रही हूँ तो बहुत थोड़ा सा पानी लगाते हुए इस आटे को गूँथेंगे। जब आप आधे घंटे के रेस्ट के बाद इस आटे को गूँथेंगे तो बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। अभी देखिए, बहुत ही आसान है इस आटे को बनाना, ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत भी नहीं है, बहुत ही ईज़िली डो तैयार हो जाएगा। मैं तो वैसे ही बहुत लेज़ी हूँ। कभी-कभी मैं आटा जब गूँथती हूँ तो उसको 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रखती हूँ। डिपेंड्स कि मुझे बनाना क्या है उस हिसाब से। वैसे 10 मिनट का रेस्ट भी मोर देन इनफ है। 15 मिनट के रेस्ट पे उसका टेक्सचर अलग आएगा, लेकिन यदि आप आधे घंटे रेस्ट पे रखेंगे तो उसका टेक्सचर एकदम ही अलग आएगा।
मैं बहुत लेज़ी हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता आटा बनाना, तो इसलिए मैं ये ट्रिक अपनाती हूँ, रेस्ट पे रख देती हूँ थोड़ा ज़्यादा देर के लिए और फिर इजी होता है इसको बनाना।
है ना कितना आसान, फटाफट बन गया। ज़्यादा गूंथना भी नहीं पड़ता है। हाँ, ये आइकिया का डब्बा है, बहुत अच्छा है। मैं हमेशा आटा गूंथ के फ्रिज में रख लेती हूँ शाम को और फिर बनाती हूँ सवेरे, बहुत अच्छा लगता है। कितना अच्छा बॉक्स है ये, बॉक्स बहुत अच्छा है। मैं हमेशा इसमें आटा रखती हूँ। अब मैं इसको फ्रिज में रखने जा रही हूँ।
Achari Onions Paratha बनाने के लिए आप मीडियम साइज़ की दो रोटियां बेल लीजिए। थोड़ी मोटी हो तो अच्छा है, बहुत पतली भी नहीं बेलनी है, फुलके से थोड़ी ज़्यादा मोटी। ऐसे में यदि आप प्याज की स्टफिंग करेंगे ना, अचारी मसाले वाले प्याज की, तो फटेगा नहीं, बहुत अच्छा बनेगा। यूजुअली क्या है, प्याज वगैरह भर के आप पराठे बनाओ यदि बेलो तो फट जाता है, यदि पतला बनाया तो, इसीलिए थोड़ा मोटा बनाएंगे तो अच्छा रहेगा। दो रोटियां मीडियम साइज़ की देखिए मैं बेल रही हूँ, एक बेल ली दूसरी बेल रही हूँ। और स्टफिंग भी क्या करनी है इसमें, बहुत ज़्यादा मत कीजिएगा, मीडियम। मैं जो ये Achari Onions Paratha बना रही हूँ वो मीडियम साइज़ का है, तो इसमें कम से कम four to five tablespoon तो डालना ही पड़ेगा। पर आप फीलिंग उतनी ही कीजिएगा जिससे ज़्यादा मोटा ना हो। अच्छे से स्प्रेड कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा मत भरिएगा, नहीं तो प्याज ही प्याज लगेगा, ज़रूरत के हिसाब से। तीन उंगलियों से ही आसानी से तोड़ लेना है और उसके बाद खाने में भी आसानी होनी चाहिए, इसलिए ऐसे ही बनाइएगा, ना बहुत मोटा ना बहुत पतला, और ज़्यादा फिलिंग भी नहीं करनी है। मीडियम स्टफिंग करनी है प्याज की, और साइड साइड में थोड़ा सा पानी अप्लाई कर लीजिएगा तो ये अच्छे से सील हो जाएगा। इवन यदि आप पका रहे हैं, थोड़ा बहुत खुल भी गया तो प्याज की स्टफिंग ऐसे होती है कि दोनों लेयर तुरंत अलग नहीं होगी, मुश्किल से अलग होगी। बहुत अच्छा बनता है इसका पराठा। जैसे मूली का पराठा बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही प्याज का भी पराठा बनता है। और इसी तरीके से बनाएंगे। किनारे थोड़े-थोड़े हल्के से दबा लेना, फिर ऊपर से हल्का सा दबाते हुए और थोड़ा सा और सूखा आटा लगा के इसको बहुत ही हल्के से रोल करना है कि बस चिकना हो जाए ऊपर से।
टॉप लेयर की स्मूथ फिनिशिंग आ जानी चाहिए।
ना ही ज़्यादा बहुत स्प्रेड करना उसको। और मीडियम हीट पे सेकिए। पहले तवा गरम कर लीजिएगा और उसके बाद मीडियम हीट पे इसको पकाइएगा तो अच्छे से पक जाएगा। अंदर की प्याज भी थोड़ी पक जाएगी। और प्याज बहुत मोटा मत काटिएगा, नहीं तो फिर क्या खाने में इतना आसान नहीं होगा। इसीलिए प्याज पतले पतले काटेंगे ना तो बहुत अच्छा बनेगा। और घी अप्लाई कीजिएगा दोनों साइड और अच्छा कलर आने तक इसको सेकिएगा। बढ़िया गोल्डन कलर आने दीजिए। दो चार दिन यदि आप पूरा खाना बना रहे हैं तो बोर हो ही जाएंगे, वही दाल चावल सब्जी रोटी। तो कभी-कभी ऐसे स्टफ्ड पराठा भी बना लेंगे तो आपको थोड़ा इंटरेस्टिंग भी लगेगा और काम भी कम हो जाएगा। हेल्दी और न्यूट्रिशियस भी है ये पराठा। अभी इसकी आप लेयर्स देखेंगे ना तो रियली आप बोलेंगे सचमुच ना कभी-कभी थोड़ा डिफरेंट बनाना ही चाहिए, नहीं तो एक ही टाइप का खाना खा खा के तो आप बोर हो जाते हैं। देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है, कितना टेस्टी लग रहा है Achari Onions Paratha. बस इसको आप प्लेन दही के साथ खाइए या फिर दही में डाल दीजिए थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ी सी लाल मिर्च। नमक डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। यदि पड़ती है ज़्यादा दही खट्टी है तो थोड़ा नमक भी डाल लीजिएगा। ये Achari Onions Paratha इतना टेस्टी, आप गर्मा गर्म खाइए, बटर भी डाल लीजिए और प्लेन दही के साथ खाइए या फिर स्पाइसी दही के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी, कम टाइम में तैयार होने वाला बहुत ही न्यूट्रिशियस और हेल्दी पराठा है। ब्रेकफास्ट के लिए बहुत अच्छा है, इनफैक्ट टिफ़िन के लिए भी बहुत अच्छा है। बहुत आसानी से भी बन जाएगा, कॉम्पैक्ट डिश है, हेल्दी डिश है, बहुत न्यूट्रिशियस है, कितना टेस्टी भी है Achari Onions Paratha. बहुत ही स्पाइसी और चटपटा लगता है। मुझे तो बहुत पसंद है ये Achari Onions Paratha हेल्दी वाला।